तो सर्च संगत ए जो महान पावन पुवित्र दरबार है अस्थानवलों ग्याने जी हुरानों बहुत बहुत जियों वाया आख़ दियां एक जिकाराग जाए ते नाल ही फिर ग्याने जी हुना दी रसनातों पाई सहब पाई पिंदरपाल सिंग जी उना दी रसनातों गुरु किया संगता पहुंचियाने दूरा उधराडयों पावनगर गुजरातु संगता आए ने बाबा जी गुंदर शिंग जी मोनी सहब हुना दिली तो टोनी जी हो और बेंत गुर्मक पहुंचे ने तो सार यह संगता दूर दुराडय तो चलके महराज इस्थाना थे महरादी दीविचार श्रमन करिए बोले सोने हाल सतना तानुवा के गुरू साहिब जीओ काम करोद लोब चूठ निंदा इन ते आप चडावो काम करोद लोब चूठ निंदा इन ते आप चडावो एहे पीतर ते इनको डारो आपन निकट बुलावो अपनी बिद आप जनावो हर जन मंगल गावो बिशर नाही कब हुँ ही एते एहे बिद मन मैं पावो गोर पूरा पिटियो वड़ पागी जान नाहनक कत है नातावो डंडाओत बंदन अनिक बार सर्व कला सम्राथ डोलन ते राखो हो प्रभू नाहनक देकारखत डोलन ते राखो हो प्रभू नाहनक देकारखत परम सनमान योग साहिब शरी गुरू गरंत साहिब सचे पाथशा महाराज जी दी पावन पवितर खजूरी अंदर जो हर साल तन तन बाबा साहिब सिंग जी बेदी साहिब उनन दे आगमन दिवशनु समर्पत विशेश गुर्मत दिवान सजाए जान देने और इनना साहरे गुर्मत समागमा दी देख रेक सनमान योग बाबा सर्ब जोट सिंग जी ओ आप कर देने इस वरे दे इस रातरी दे दिवान दी खाजरी आप जी पा रहे खो सनमान योग पाई बल जीत सिंग जी गुर्मीत सिंग जी सत्गुरां दी अम्रत गुर्बानी दा कीरतन उस बरतन विच सनु कीरतन दा पूजन शकार है सन जेस बरतन विच गुरु ने शबद नू टिकाया है राग एक बरतन है ते शबद इस विच गुरु देव ने आत्मक जीवन मानन वास्ते पूजन टिकाया है कईवरी पोजन कीमती होवे ते पांडाई मलीन होवे बंदे दा शक्र नू चितनी करदा एक पांडावी उतम ते गुरु दा शबद सब तो स्रेश्ट ते दाश कईवरी बिंती करदा के जितने वी तरमदे करम अपां करने हैं सब तो शरोमनी करम परमातमा दी कीरती है तनगुरु अरजुम देव जी महराज उनना ने सोर्ट राग विच बखैदा एक अश्ट पदी इस सबंद विच उचारन कीती के बारमुखी तरमदे करम ते परमातमा दी कीरती ओप वितर बचने पाठ पड़ेओ और बेद विचारेओ निवल पुयंगम सादे पंच जनासो संग ना छुटकेओ अधक आहंग बुद बांदे प्यारे इन बिद मिलन न जाई मैं की ये करम अनेका हार परेओ स्वामी के द्वारे दी जै बुद बिविकाँ इस सारी अश्ट पदी विच करमादा जिकर खे जिवें मोन पहो कर पाती रहो मन कामना तीर्ट जै बशेो जोग सिद आसन चोरासी जाल राज लिला राजन की रचना सारे करमादा जिकर कर देयां अखीरते माराज जी ने सब तो शरोमनी करम दसेया हर कीरत साथ संगत खे सिर करमन का करमा काउ नानक तिस पहो परापद जिस पुरूब लिखे का लेना साथ संगत विच परमातमां दी कीरती सब तो शरोमनी कर्म खे ओ कीरतन सनमान योग पाई सहब सर्वन करा के गए उना दे गाउन दा तरीका उना दे साज वजाउन दा तरीका कुदरती ताउर से साधे खिंडे कोई मना नू टिका दे रहा सी ए आप जी ने सर्वन कीते जो शब्दे ना गैन कीते ओ शब्द गुरुगरं सहब दे सिरी राग विच पगत रवदा सहब दे चाली शब्दा मिचों पहला शब्द कहे तो ही मोही मोही तो ही अंतर कैसा कनक कटक जाल तरंग जैसा जो पह खमना पाप करंता आहे अनंता पत्त पावन नाम कैसे खुंता तुम जो नायक आच्छो अंतर जामी प्रब्चे जान जानी जै जानते स्वामी शरीर अराद है मो को बिचार देखु रवदास समदल समझावै को हुँ ए अम्रत बचन्वी अधार बना के आप जी दी इस दिवान विच गुर्मत विचार राही सेवा कर सका क्योंके जो शब्द गयन कीता गया है ए परम अवस्था दा शब्द खें पर एस विच निमरता अत दरजे दी उस मापुर्ख दा शब्द उचार न कीता है जिन्नों वर्न वान्ड मुतावक तरमदा कोई गरंत पढ़नदा हाक नहीं जिन्नों वर्न वान्ड मुतावक देव आल्याविच जानदा कोई खाक नखी जेसनू उस वक्त दे बनाये कोई निजाम उन्शार सवर्न जाती वाले दे खूतो पाणी परंदा खुकम नहीं तन गुरु नानक बाबा जी ने एनी किरपा की ती के जिन्नानू खूते नीचर्ण दिता जान्दा जिन्नानू मंदर वीचनी वड़न दिता जान्दा जिन्नानू सच एवे किसे तरमदी सवाचनी परवेशन दिता जान्दा अज गुरु नानक दी बरकत नाल जिते तरमदी सवासच दी खे ओते ओना दे अमर्त बचन गएन करके सुनाई जान दे पगतरवदास सहब जी अव विचार दी प्रारंबता तो पहला आप जितने गुरु चरनाविच सुभाय मानखो बख्षो आसीस तन गुरु गरंत सह महराज किरपा करन सड़े अंदर दा टिका बना दें उन्जता वैसे सच एवे देखो गुरु सहब दी हजूरीच कोई खुशाम दी बोलने जितनी वरीवी दाशे थे आया है जदो असी नमशकार करके थे बैठने खां सच एवेस जगा दा वाता वरनी ऐसा खै कि बंदे दे अंदर दे जितने फुरने ने उना नू खत्म करके अ अंदर दा टिका बख्ष देंदा क्योंकि स्था ते पगती खोई सिम्रन खोया कमाईया खोया ते खोर याने आओ करो किरपा गुरु बख्षी फते सविकार करो और उचारन करो जी वाहे गुरु जी का खालशा वाहे गुरु जी की फते सत्गुरु गुरु नानक सहीव जी माराज आप निराकार ने साकार रूपतार्न कीता है एक पिछले सालाँ चीव एक बिंती कीती सी के तन्गुरु नानक सहीव माराज उनना दी उपमा विच खोद गुरु जोत ने तन्गुरु नानक सहीव जी दी उपमा विच शब्द उचारन कीते जिमें असी बानी विच्चो पढ़ने है के तिन तरांदी शू गुरु नानक सहीव ने जेसनू एक भी दे दिती उस बंदेदा पार उतारा हो गया उन्जता साथ गुरु दे जग्यासों नू पार करंदे आपने तरीके ने उदी आपनी मौज खे सुखमनी सहीव जी दी अठारवी अश्ट पदी उस देक पदेव चाहजूर ने एक एक तरीके दा जिकर कीता के गुरु दी शू गुरु दी सपरश्टा गुरु दी नेड़ता किस किस टंगनल मिल दी खे ते किस किस तरीके नल गुरु जदो नदर करदा खे ते एक आम इनसान ते दृष्टी करे ते उन्हों संत बना देंदा और तरीके महराजजी ने बानीच दसे ओपहला तरीका दसेआ कि गुरु दे दर्शन कदी नेफल नि सत गुरु गुरु नांक सहब दे दर्शन सबल नि जेडं़ वी खजूर दे दर्शन करेगा उस दे अंदर दी अग्यांता दा खनेरा कटे आ जाएगा दूसरा तरीका जेडा गुरु नानक सह्व जीनु मिलेगा हजुर दे नजदी कोएगा उस बंदेदा वी पार उतारा तीसरा तरीका जेडा सत गुरु दे चर्न सपरश करेगा उने दे चर्ना दी सपरशता मनोख दे अंदर नू निर्मल रीत देगी इस तो अगला तरीका जेडा गुरु दा बचन सुनेगा ओदे अंदर दी त्रिप्ती होवेगी इस तो अगला तरीका के जेशनु गुरु अपनी किरपा दी द्रिश्टी नल देखेगा ते उस बंदेनु माँ पुर्ख बना देगा असी ये पवित्तर पदा पढ़ने हैं के सफल दर्शन पेखत पुनीट एक गुरु दी बख्षिश करंदे तरीके सफल दर्शन पेखत पुनीट गुरु दा दर्शन सफल खे दर्शन करदें सार अंदर दी मलींता खत्म होंदिये ते अंदर निर्मल ताईदा निवास हो जा दाख है सफल दर्शन पेखत पुनीत परसत चर्ण गत निर्मल रीत जेड़ा गुरू दे चर्ण सपर्श करद है ओधे अंदर निर्मल ताई जीवन विच पवितरतां दीख है सफल दर्शन पेखत पुनीत परसत चर्ण गत निर्मल रीत पेटत सांग राम गुन रवे जेड साथ गुरु नू मिल पवे पेटत दारते मिलाप हो जाए ओधे अंदर परमातमादा नाम चाल दाख है पेटत संग राम गुन रवे पार ब्रम की दरगा गवे सुन कर बचन करन अगाने मन संटोख आतम पतियाने पूरा गुर अख्यो जांका मंतर अमर्त दरिश्ट पेखह होए संथ जिन्हों साथ गुरु गुरु नानक साथ अमर्त दरिश्टी नल तक देने उन्हों एक खेन विच संथ मना देने ता मैं बेंती अरंब कीती क्योंके पगत बानी मद योगदा अतिहास कदी पढ़ के देखो उस जोग विच की गुरु गरंद साहिब दी बानी विचो दर्शन करिए के पगता उपर किना कु जल्म होया किना कु ओना ते तका कीता गया उना ने उस तके नूँ उस जल्म नूँ उस बेंसाफी नूँ अपने अमरती शब्दां मेच भी दर्श कर देता तान गुरु नानक साहिब जी दाएक अमरती शब्द तिलंग राग विच के इस करके क्योंके जो शब्द गयन कीता उसे नूँ अधार बनाके ते एक दो कटना सनमान योग बाबा सहिब सिंग जी ओना दे जीवन विच ज़रूर सांजी करांगा गुरु नानक साहिब दाएक शब्द खे पहो तेरा पांग, खलडी मेरा चीत मैं दिवाना, पया अतीत तनु गुरु नानक साहिब माहराज, किनने खे परीपूर्ण परमात्मा जी तेरा पहे तेरा अदब, मेरे वास्ते एक पांग दीता राख है ते मैं अपने चेतनों ओ थैली बनाया है जिदे विच इस पांगनों मैं टिका के रख्या हुए पहो तेरा पांग, खलडी मेरा चीत, मैं दिवाना, पया अतीत मैं तेरे दर्शना देवेच ही दिवाना होया बैठाखा अतीत दा अर्थे नरले पहुणा साथ गुरु ने बानी विच क्या, कि तो दर्शन की करों समाए मैं दर मांगत पीख्या पाए तेरे दर्शना वास्ते मैं उच्ची सरी होके दे रहे हैं कि मेरे खपर विच कर कासा दर्शन की पूख मैं दर मांगू नीता नीत तो दर्शन की करों समाए मैं दर मांगत पीख्या पाए पिखारी आम तवरते कासा पक्ड़ दे कोई पोजन मांग दे कोई पदार्थ मांग दे हजूर किनन मैं अपने खात विच कासा पक्ड़ दे सिर्व तेरे दर्शना दी पोख लेके ते उच्ची सारी आवास देना पे होँआ कि मेरे इस खपर विच कोई तेरे दिदार दी खैर पादे इस तो अगले बचंतियान नर सुने हो के सर कुशम मिर्ग मैं खरना सर्ब शरीरी चड़ना चंदन पगता जोत अने की सर्बे परमल करना के पाट पांडा कहे न कोई ऐसा पगत वर्न मैं होई तेरे नाम निवे रह लिव लाए नानक तीन दार पीखे आपा है अब पांच छे जड़े परमान दिते ने इनू थोड़ा जैसी जरूर व्याख्या दी करान उस वक्त सोच पेटी इतनी सी के बंदे नू जनम करके उच्चा ते निवा मनिया जानदा सी पर गुरू नानक सहिब ने के किरपा की ती ओना जनम करके किसे नू उच्चा निवा नी क्या ओ कहने लगे सिर्व करमा करके बंदा उच्चा हुंदा है ते करमा करके बंदा निवा हो जानदा ए पहली करान ती सी के सदियां दी बनी कोई ए मर्यादा ओ ना दी के जन्म करके जे शुदर दे कर जन्म कोया पामे ओ विदवान कोई पर ओ शुदर ही खे क्योंके ओदा जन्म नीमे कर हो गया जे एक पंड़त दे कर खिमा करे ओ किसे नू द्वैश नी लिजाना किसे सवर्न जाती वाले दे कर जन्म कोया पामे ओ मूर की भी खे पर ओ पूजन जो होगे क्योंके सिमर्ती कह रही है के जन्म करके बन्दा उच्चा ते जन्म करके निमा गुरू ने क्या बिलकुल गल्ट जन्म करके कदी कु उच्चा ते निमा नहीं कर्म करकी बंदा उच्चा खुंदा है ते कर्मा करकी निवा हुंदा है जदोसी जवजी सहीव दी बानी पढ़ने सत्गुरुनेता सलोक विच केवल संसार दी बाती नखी एथ हो ताके निरंकार दे कर विच भी कर्म करके बंदा नेड़े खुंजानदा है ते कर्मा करके दूर चले जान दे कर्मी आपो आपनी के नेड़ें के दूर चेड़ी में तोक पड़ी है के सर कुशम मिर्ग मैं खरना सर्ब शरीरी चड़ना तन गुरु नानक सहव किनने जनम करके किसे नू नीवा मत कहो नाल एक उधारन दिती कहने लगे जे मान ले जाए जिननों तुसी अखावती शूदर कहीं दियो उस कार विच जनम लेंड वाड़ा एक परमातमा दी पगती भी जुड़ गया साई विच अप एद हो गया कहने लगे उसलिए कदी सोच पेटवर तो ना क्योंके तो आड़े शास्तर दे मताबक कोई चीजा ऐस या कीमती ने उनु कोई भी खातलावे उकदी पेटवर दिया ने उस सुचिया दिया सुचिया ने पहला बचन क्या केसर देखो केसर दी कदी सोच पेटनी मननी गई कोई इनसान केसर खरीद के लिया वे ते केसर नो अक्सर पूजा वाली समगरी वेच भी रख्या जाना है केसर नो साढ़े लोग सग्ण वेच भी रख देने पर आज ता कदी किसे मंदर विच कदी किसे कार विच एनी पुच्या गया के जेडा केसर तुछी खरीद के लिया आए एक केसर केस ने त्यार की था एक केड़ी दुकान ते वेचे आगया एक किना किना खथा विचो निकल के आया साच एवे के केसर पामे शुदर दे खथ विचों भी आए ओ कदी पिट्या नी जांदा गुर्देव केंदन केसर ताहार वेले खार था ते सदकार्या ही जांदा खथ देखो कैसी उधारंदिती पगत कीख है केसर दूसरा शब्द कुसम कुसमदार्था सी जानने आ फुल हुन फुल एक माली अपने बगीचे विच पेटे नू पाल दै मालन फुल तोड के उनू टोकरी विच पांके ओदा गुलदस्ता सेरा बना दी पर जदो ओ फुल मंदर विच लेके उन्हें गुर्दवारे विच लेके उन्हें किसे आपां थांते लेके जाने आ फुल कदी किसे ने सवाल नहीं कीता के इस फुल दी पदैश करने वाले माली दी जाद केड़ी सी जिसने तोड़िया उस मालन दा खांदान केड़ा सी जेस मालन ने सेरा बनाया ओ केड़ी बिरादरी ना सबंद सी गुर्म को फोल किसे भी खात विचों आवे ओ कदी पिटिया नी जानदा फोल खार थां ते सब कारिया जानदा है साथ गुरू किनने खिड़े कोई फोल दी भी कोई सोच पेटने पहली बेंती केसर दूसरा फोल कुसम ते तीसरा शब्दे मिर्ग में मिर्ग में एदा अर्थ मिर्ग मद खिरंदी नापी विचों निकली खोई कस्तूरी फोन जदों ओ कस्तूरी किसे नू मिल दी ए खिरंदा नापा मिल दै ओ कस्तूरी इतनी कीमती है कदी किसे बंदे नी पुछिया कि जैसने मिर्गदा शिकार कीता उड़ी जात की सी जिन्ने उड़ी चमड़ी नु चीर के नापा कड़िया उड़ी जात की सी एक को गल कही जान दीए के शिकार खेडन वाला कोई होवे इस दे चमडे नो चीरन वाड़ा पामे किसे जादा हुए कस्तूरी खात्वी चाजाए पवित्र दी पवित्र ही रही दी कोई एक हो जा लोजिक उस वक्त किसे कुल है जो गुरु नानक सहीब ने दिता केसर, कुसम, मिर्ग में ते तो था शब्दे खरना एदा अर्थ आम तो और ते खरना दा अर्थ खिर्न कर दे पर एथ खरना दा अर्थ सो जवान गूड गयानिया ने कीता सोना हरना दा अर्थ सोना हुण सोना जदो कोई बंदा खरीद दै आज भी ऐसी दुकाना आते देखने हैं किसोना वेचंते खरीडन जांदे कदի किसे सुनार वीर ने कहे कि आ गय ने जिड़े में बुक्रे रखे ने ए शोदर दे कारविचवा हैने इन्मों शोदर दी कारवाली ने चूड़ी दे रूवेच इन्मों कैंठे दे रूवेच ए खार दे रूवेच इन निमी जात वाले आ दियां चौपणियां तो आई ने इस करकेदा रेट काटखे कद्यू किसे नहीं किया वो किना ने सोनना पामे शुदर पञेने ते सोनना पामे उट्ची जात वाला परणे जदो बजार विचव दी कीमत पहेगी वो दी कोई सोच पेट नहीं सोना खर था ते परवान खे गुरू ने कया सोना किसे खता विच्चो भी निकले कदी ओ पेटदा नखे मैं चार बेंतियां कीतियां केसर, कुसम, मिर्ग मैं खरना ते अगला बचने सर्ब शरीरी चड़ना सारे तान ते कुसम, फोल चड़ाई जान दे कस्तूरी वर्ती जान दीखे एथो ता केसर वर्तिया जान दे सोना वर्तिया जान दे केसर, कुसम, मिर्ग मैं खरना सर्ब शरीरी चड़ना चंदन पगता जो ता ने की पंजमा परवान देता चंदन चंदन को कोई भी चला जाए उनू मैक मिलेगी चंदन ता नीमे रुखानू भी चाचुकदाखे तन गुरु नानक साहिब किन पड़े ओ जिमें केसर फुल मिर्ग मद कस्तूरी सोना ते चंदन ए सारिया थावा ते खार एक जगा ते परवाने परमातमा दी पगती कर किसे खिते विच पैदा होए किसे कुल विच पैदा होए किसे बिरादरी विच पैदा होए जिमें पंच चीजां सारे शरीर ते परवाने पगती करने वाड़ा एथे भी परवाने ते परमातमा दी दरगा विच भी परमान है ओदेले कोई सोच पेट नकी केसर किसम सर्व शरीरी चड़ना चंदन पगता जोत अनेखी सर्वे परमल करना अगे दो परमान माराज जिने खोर दिते पांच हो गए पहला दो दिते के पट पांडा कहे न कोई ऐसा पगत वर्न मैं होई किना दे दर तो खैर मांग दे स्साथ गुरू फरमानदेने के पट界 दार था पांगे क्यो देखो परातन समय के हो जेडासी पशुआ दे कच्चे चमड़े दे कुप़े बांदे सा ओना कुप़ें विच क्यो पांदे सा होनो क्यो मंदर दी जोत विच बाल दे उस क्योंना देग तियार कीती जान दी उस क्योंनू लंगर विच आपां वर्तने पर कदी किसे बंदे ने क्यों वर्त दिया एनी सी क्या के एक क्यों होता चमडे दे कुपे विच आया है एता प्रस्टी आ गया साथ गुरू ने क्या देखो पड़े हो के जे चमडे दे कुपे विच क्यों पाया जाए ओ कदी प्रस्टदा नखी ते नाल अगला बचन कीता रेशम पटदार थे रेशम आम कीडा कुई साड़े कोल हो वे असी कहने या कीडा मारो नुकसान करेगा पर रेशम वीच आ कीडे विच आ निकली कदी किसे निक्या के कीडियां दी पदैश खे रेशम एता पेट गई माराज किनने क्यो वी परवान ते रेशम वी परवान जेड़ा परमात्मा दी बंदगी करदा उस साड़े कार विच परवान ही मन्या गया के पट पंडा कहे ना कोई एसा पगत वर्न में होए किसे वर्न वी चोवे वो कस्तूरी दी तरह पुवितर रखे इस गालनों समझेओ किसे वर्न वी चोवे सोने दी तरह पुवितर रखे किसे बिरादरी विच पैदा होए वो फोल दी तरह पुवितर रखे महराज किन्द ने केपट पांडा कहे ना कोई ऐसा पगत वर्न मा कोई तेरा नाम निवय जड़ा तेरे नाम विच चोगया रह लिवलाए नान कतिन दार पीखे आपा है पगती एड़ी वड़ी उपमा की थी मैं क्यों सब्जेक्ट शिरू कीता है क्योंके अज बड़ी वड़ी साड़े अंदर खेड चारी के गुरू गरंसाइब दा पवित्तर सवरूप इनु फिरका प्रस्तिच मतल जाना एदे टुकडे कीते जान दा यतन कीता जारिया है कोज आपनिया बलों कोज कोजी सियासत दे ना थे पर मैं सिर बेंती करनी चाहांगा पाठ करने वाले गुर्शिको कि ते देखो गुरू गरंसाइब दे दर्शन करके मेरे गुरू नानक साइब दे कारदी इमानदारी ते निमरता हजूर ने इस गरंत दे आप आद विच ए ने लिख्या के गरंत गुरू नानक देव जी का नहीं लिख्या मिलता है शब्द मिलता है आद शरी गुरू गरंत सैब जी ए दे भी दास अर्थ करेगा आद शरी गुरू गरंत सैब दे अर्थ की पिछले वारसी की ते सन पर साथ गुरू ने जित्थे बाणियों चार् ओथे अराम विच शब्द महला वरते है महला पहला, दूजा, तीजा, चौथा, पज्वा, ते नौवा देखो दूसरी गल जिते महला दूजा आया है गुरू अंगद देवजी दे त्रेट सलोक ने पर त्रेट सलोकां विच जो कोई ए नहीं दा सकता है ही नहीं कि किसे सलोक विच गुरू अंगद सहीब ने अपना नाम वरते होए कहे अंगद, दाश अंगद, जन अंगद किते शब्द नी वरते है हाट तरेट शलोका मिच सिर्व गुरु नानक सेव दे पुवित्र नाम नुबरती आखे महला दूजा है पर शब्द अंत विच नानक है महला तीजा है पर चेते रखे ओ थले किते गुरु अमरदास दा अपना नाम नखी नाम तन गुरु नानक से माराज जीदा है महला चवत्रा है पर थले नाम किते गुरु रामदास जीदा नखी तीर रागांच गुरु रामदास दी बानी है कोई सलोक कोई शब्द कोई अश्ट बदी ऐसी नी मिलेगी जित्थे क्या हो वे रामदास गुरु ने अपना नाम वरतिया हो इस तो अगली बेंती गुरु अर्जुन देव दी बानी गुरु रन सहीव दे ती रागांच गुखे पर किते गुरु अर्जुन देव जी ने महले पज्वें दे थले अपना नाम अर्जुन नी वरतिया गुरु तेग बहादर सहीव दी बानी पंद्रा रागा मिच खए हजूर दे उनाठ शब्द ने ते सत्वंजा शलोक ने किसे शब्द विच किसे शलोक विच गुरु तेग बहादर सहीब ने अपने नाम दीबर तो निगी थी एक गल समझन वाली एक गुर्म खो उत्ते महला पहला दुजा तीजा चौथा पंजमा ते नौवा हैं थले दुजे पादशादा नाम नखी तीजे दा नाम नखी चौथे पंजमे ते नौवे दा नाम नखी एदा मतलबे सी बाणी पढ़न वाले गुर्सिको एक गल याद रखे हो शरीर पहले तो दूज़ा आया दूज़े तो तीज़ा आया पर थले नानक पदतां वरते है के सारे शरीरां मिच जोत केवल गुरु नानक सहब दी ही वरत दी बई जोत केवल ओख है शरीर बदलेने मैं बेंती करा जोत नहीं हुण शादे केवरी कहने गुरु नानक दी पंजीवियों नहीं प्यारियों जोत केवली को गुरु नानक सह्व सी जो तुरूबार आप गुरु नान कहायो ताते अंगद भयो तातशियो तत मिलायो अंगद किरपा तार अमर सदगुर थिर्कियो अमर दास अमर्त शतर गुर रामे दियो गुर राम दास धर्शन पर्स कै मत्रा अमर्त बेन मूर्त पंच परमान पुर्ख गुर अर्जुन पि देखने ते अराम चलिके हैं आद शरी गुरु गुरंद सहीब जी सरदार कपूर शेंग जी खुणी ओना दा एक गरंत सी के एक सेख दा बुद्न परनाम साथे सेख आम तोर ते कपूर शेंग उना दा नाम साची साखी करके जान दे कदी दसम दी बानी ते उना दे लेख गरंत आया पिछले दिनी शपया दुबारा एक सेख दा बुद्न परनाम ओदे चोन ने लिखिया आद शरी गुरु गरंत सहीब दे अर्थ की ने हैतना थोड़ा जा बरीक गाल समझ जरूर पहे जाएगा ओके ने आग गुरु गरंत दे अर्था पहे गए गए एक कल भी द हैने सब तो पहला आद एद अर्थ की खे आद धा अर्थ कोश जो देखोगे ते पहला आद अर्थ अरंभ ओक इनन तरासल जड़ा आद शबद खे एए जदो कुछ भी नखी एह संसार भी नखी दृष्ट मान कुछ भी नकी उदो आद विछ की खे पर मैं फिर बेंति कर आ आद वीच जेडाख है ओदा आद किसे नी जाने है इस नुक्ते नू समझे ओ जेडा सत्गुरु ने तेन कालादी था चार कालादा जिकर कीता आद साच जुगाद साच है पी साच नानकोसी पी साच जे परमातमा नू आद कहां गए तेदा मतलब जिदा आद खै ओदा अंत जरूर होएगा उदेली कदी आद शब्द ना वरतिये क्योंके उदा ता पता घी केसनू नहीं क्योंके उदा ना आद खे ते ना उदा अंद खे जड़ा आद शब्द खे जदो कुछ भी नखी दृष्ट मान जो कुछ यसी हज़ देखने एक कुछ भी नखी उदो भी एक है उन्हों हजूर ने क्या उद सुन समादी विजख है उद शब्द सी पढ़ने अर्बद नर्बद तुंदू कारा तरना गगना खुकमा पारा ना दिन रेन चंदना सूरिज सुन समाद लगाएंदा उन जेना उद सुन समाद खे उदो निरार्थक नहीं उन्हों मत समझे भ और दा बीज खे बीज आत दा सुक्षम बरीक है अग्यानी बन्दा कहेगा एता निकाजा खात दी तलिउते मल क्या ते मल दी Based na ग्यान वाल कहेगा मूर खा यनू मत सुक्षम इदे विच एक असथूल दा पशारा प्याक है है सूक्षम एदे विच्चो अस्थूल एक रोख निकलेगा जेड़ा सद्यां तक जीनदा रहेगा लोकानू शाद आएगा तो बचाएगा ओधी लकड लोकानू बचाएगी चेते रखो बोड़ दा बीज बेलकुल सूक्षम खे उस सूक्षम विच बड़ा वड़ा अस्थूल पे आएगा आद दा अर्थो कर देने के आद दे सून गर्व विच आप गुरू दा ग्यान टिक्या खे आद आर्थ फिर समझेओ जदो कुछ भी नगी उस सून विच इक ग्यान खे उससे सून वे चीता गुरू नानक सहिब खे उसे सोनवे चीता शब्द है उसे सोनवे चीता परमारत सारा लुक्याख है जेड़ा आद सी मेरे साथ गुरु ने कैक परपकार कीता गुरु नानक सहभ ने आद शिरी गुरु गुरंद सहभ जेड़ा ग्यान आद सोनदे गर्ब विच प्या जदो आ अस्थूल रूविस संस आर बनिया उस आद दे ग्याननू गुरु ने अक्रांदा रूप दे के इस ग्रंद विच दर्ज कर दता एदा मतलब ए के इस विच ओ शब्द दा ग्यान कहे जेड़ा एदे न जुडेगा उस सोन तक जाएगा जितों एदी पदाश होई फिर बेंती सुने ओ आद जदो ओ खें शैद एथ एक अर्ज किती सी गुरु ते ग्रंद दोनों शब्द एस संस्क्रिद दे असी गुरु दा अर्थ करने हैं के जड़ा अंद कारनों मिटान वाला है पर चेते रखे हो सरदार कपूर संगे दे अर्थे स्तरा निकार दे ओ गुरु दा अर्थ टीचर गुर गुरु दा अर्थ मास्टर गुरु दा अर्थ अचारिये गुरु दा अर्थ अध्यापक नहीं कारते एना अर्था नू एना समझो कि नरार्थक में शब्द कह रहे हैं ओ किनने एक अध्यापक दिमागी ताउरते किसे बंदे नू ग्यान दे सकता है एक टीचर उनू आत्म वर्त दाखें चेहते रखें जिन्ना ने रब दे दर्शन कर देटें गुरु विच्छों से घाद लूंदे सब्सकार वब लुए उन्हा में नहीं प्रमान देता कि सत्गुर्व लिच आप संदा आप रखें कर परगट आँख सुनाया दुनिया विच ए उच्ची आवाज विच क्या लोको मता पुले खे विच रहे जाओ इस गुरू नू केवल मास्टर ना समझेओ इस गुरू दे नेडे लगो इस गुरू दे अंदर रब साखियात आप वर्त दाख है जदोसी जनमसाखियां पढ़ने हुना वहीं वाली कटनाख है जी बड़ा जोर मारदे साड़े बंदे पर मिन वे बाबा जी कोई भी द्वान ना दी है गल्ला हुन बड़ियां चंगियां लगी है इस सरदार करपाल सिंगुनी जनमसाखियां प्रमप्राइड़ी वड़ी कताब है उना ने ते मेरा ख्याल वह पढ़नी चाहिए दिये मैं जिते भी जाना मैं बेंती करना भी जरूर पढ़ो क्योंके आज जड़ा समा चाल दे हैं आज करपानानल मुकावला नहीं चेते रखे ओ तरक दा मुकावला ग्यान दे खड़क नाली हो सकता है पर ओ खड़क गुरू दी शर्दा विजबी जी होगे क्योंके आज खोला माला भी है न देखो शस्तर असी भी से जाने है पर गुरू कर विज़ जड़े शस्तर ने न तलवार दे नाल पहला विचार खें एथे शस्तर थले सजाए जान दे ने शस्तर उचा गए एदा मतलबे वे के डाक्टर दे खात विचवी चाकूए ते चेते रखे ओ डाकू दे खात विचवी चाकूए सेख दे खात दा शास्तर डौक्टर दा चाकू गए ते जुलम दे खात विला जड़ा शास्तर जालम दे ओर डाकू दा चाकू गए दोना दी वर्तों जो फर्क है सिर्दार के किरपाल सिंग उना मैं नाम लें तो गुरेज नहीं कर दा उना ने जदो जनम साखी प्रंपरा लिखी किताब मेरा ख्याल है टाई तेन दहां के पहला लिखी ओदे विच सारियां जनम साखी आप पुरातन जनम साखी पाई बाले वाली जनम साखी बाबे मेरवान वाली जनम साखी चतर पुझते खारजी वाली जनम साखी ते पाई से पाई मनी सिंग वाली जनम साखी मैं रवांगा परकरन वे चीखी ओना लिखिया जदो वही नदीदी गल चली के मारा आई तेन दिन परवेश कीता मैंनू थोड़ा हुदो खेद लगा कहने लगे बाबा जी ता पार चले गए जी ओ सोचन लगबे ते मेरी एक आदत है मैं कि गुरू सोच दा मंडल नहीं जित्थे सोच दा मंडल मारदा हो तो गुरू दी रोहानिय दी शुरू गुंदी है गुरू नू सोच मंडल चे मत बनी ताहीं पाई वीर सिंगुणा ने लिखे आ सी के जिन्ना उचाईयां उत्ते बुद्धी खांब साथ तथी मलो मली देल हो ते मारदा उडारियां प्याले अन्डेट नाल बोल लग जान हो ते रास्ते शरूर आवे चुमा आउन प्यारियां ग्यानी सानू होड़ दै ते वैमीटो ला आख दै मारे गयने ओ जिन्ना लाईयां बुद्धों पार तारियां कहने लगे बैठ वे गया नी बुद्ध जिते स्यान पोवेगी में बख्ष दियो ओधे मेल जन्म लेगी जिते स्यान पदा मत्था टेक के पामना आएगी ओधे ब्रम ग्यान दा जन्म खोवेगा ताहीं ता साथ गुरू ने कहा कि जिन्ना बंदा स्याना बंदा है ओनी जम दूदी रसी एक होर वाद जान दी सुआ आवह वास किता है स्यान पए साथ गुरू ने कहा दुर्मक गृर्मत साची खुजत दूर बहुत स्यान पर लाग गया तूर जिन्ना बंदा स्याना बंदा खिमा करें ओना अंद्रों मेला बन जानता है अज जिना मापुर्खा ने दमदमासाए बढाया बाबा जी न को संताव पोगदा पे में बख्ष देओ जिस मापुर्ख नू गोले आंदे नाल उड़ा देता गया बाबा बीर सिंग जी पर उस मापुर्ख दा अंदर ए अपने खती बनाया ते पाई सेव जिकर कर रहे संग गुर्मखो कमाई वाले नू खिस्त्री विच मात बन्नो मेरी ती बेबतीख है खिस्त्रीख है चंगी गाले पर कमाई वाला कदीकाल विच निभाज द면 बाच्जगा जेड़ा काल विच बाजज़ाएयो ब्रहम गयानी नहीं खिंदा ते चो यहते रहको को जेड़ा ब्रहम गया नहीं खिंदाओ काल तो तो दुते लागू खुंदा न हुण जी अपा काल ते लागू करांगे जेड़े साधे सजन केंदे आना जी ओ गल करो जेड़ी सैंटीफिक तरीके न ठीक हो वे मैं भेंती कराई सिद नी जे खोना प्रहलाद कदो पैदा हुए है काल जी कुछ पैदा हुए है काल जी कुछ पैदा हुए है पर गुरू गरंग सैब दी पवित्तर बाणी कह रही है प्रहलाद ने तरू ने कबीर ने जय देव ने नाम देव ने इना सब ने गुरू नानक सैब नो गाया है पर हिस्टरी कहेगी 1490 नो गुरू नानक सैब आए पर परमार्त कहेगा नगी इस काल दी दिवार नो तोड़ दे 1490 तो पहला भी गुरू नानक सैब सी ते चेते रखी 1500 उन्ताली तो बाद भी गुरू नानक कहे मता है इनों काल्च ना बनेगे जिस चीज नो काल्च बनना गे ओ सदीवता नी रहेगी इस करके मैं वरोद करना हुना कदी गुरू नो व्यक्ती ना काओ व्यक्ती वक्त दे विच बजजा गे पर गुरू व्यक्ती नी खुंदा साचेवे मानू काकर रूप ना जान ओ अकाल्दा सवरूब खे मैं खेर जिए कर लगो कहने लगे माराज पर जहां के सोचन लगवे फुट नोट देता था ले के तरतीदा पारू तारा के में होवे एगल याद रखो ना रब ना गुरू ते ना कमाई वाड़ा माहपुर के सलावानल कामनी काँदा गुरू गुरंस सहीब चेक बचना है के भीओ पूछना मसलत तरह भीओ दार्त किसे दुजे तो पुछदा नहीं सलावावी ने लेंदा भीओ पूछना मसलत तरह जोकिश करा सो अपने फैसले आप लेंदा एक साथ गुरू दा शब्दम दा सोल्ट राग्ज हम पीक के पेखारी तेरे तू निजपात खें एश शब्द बड़ा गहर है निजपात असी अखरी अर्थ करांगे के निजपात दार्त खस्म देखो दो शब्द निजदार थे अपना पात दार्त थे मालक परमातमा असी तेरे दर्दे पिखारी खां बाकी खार बंदा किसे ना किसे दे अधीने किसे दा कोई मालक किसे दा कोई मालक तू अपना मालक आप खें तू किसे नो दात देन लग गया किसे तो पुछ दा नहीं क्योंके तेरे बराबर दा मालक कोई खाय ही नहीं तू निजपात खें अपना मालक आप है उना लिख देता जी माराज परांग है हुण जदो गुरुनानक परकाश दा टीका की ता श्रोमनी कमेटी ते डॉक्टर किरपाल से गो टीका कर रहे वो मेरे मन चाहे भी इनने साल लंग है खुण की लिखिया हुएगा जदो खुण गुरुनानक परकाश विच वहीं वाला परसांग आया ओथे डॉक्टर साहिब ने एक गल लिखी के हजूर जाल विच गए ओ गल जड़ी कई साल पहला लिखी से सोचन लगे कहने लगे मा पुर्खां दे अवतारी पुर्शां दे जीवन विच वापरदा खें महराज उस थां दे गए जिन वसी बियान नहीं कर सकते कहने लगे इस कटना ते तरक ना करिए इनु साथ बचन करके मन ये एक गुरु नानक ते साच खांड दी खें मैंनों खुशी जरूर होई कि जोंदे जी कटो कटो शब्द लेख देता मैं परकरण विच रहांगा कि जेड़ा गुरु शब्द खें फिर उसे परकरणते होना तोही मोही मोही तोही अंतर कैसा पाई सब शब्द पढ़के गए खुण जड़ा गुरु शब्द खें इनु अचारिया अर्थ ना करिए गुरु विच उस परमातमा दी जोत वर दी खें अगो शब्द है गरंट गुर्मखो गरंट दार थे गुंदेा कोया एदेच ओ ग्यान गुंदिया है के जिदेविच परमातमा दी जोत आप चलकारे मार दी एई कारण के दशमेश पिताने खजूर सहब नदेड दी तरती ते ते नगला साधी कौम नो देती है पहला क्या पूजा अकाल की दूजा क्या परचा शब्द का ते तीसरा शब्द वर्तिया दिदार खाल से का एउन एक कले अखर नखी जिननी देर तक खाल से दा दिदार नखी चेते रखे हो नी देर तक शब्द परचे दी समझनी पैनी फिर नो सुने हो पूजा अकाल की कौ निर्गुन दी पूजा करके दिखाएगा जिदा रूप रेख ही कोई नी जिडा अद्रिष्ट खे है पर गुरु नानक सहब दे कार विच निर्गुन दे नाल सरगुन खे इसलाम ने निर्गुन शब्द ने परमातमा दे कुरान विच निर्गुन नान निर्गुन नामा विच विच व सब तो सरेष्ट नामे अल्ला हू अकबर अल्ला ही सब तो वड़ा है ओ कि निर्गुन ने कुरान विच के अल्ला दा ओ नाम जबान तो नहीं लेना जिदे करके ओ दा अकार बने जिस शब्द विच व अकार बने नहीं ओ लादा नाम नहीं हो सकता पर गुरू कर ऐसा नखी जुरूने ता परमातमा दे अख्छा जिकर किता गुरूरा ने ता परमातमा दे लंबडे बाला खूब तेरी पगरी मिठे तेरे बोल मिठ बोलड़ा जी खर सज्जन स्वामी मोरा जदो मिठ बोलड़ा कहोगे ते मुखदा अकार जरूर बनेगा इस गल नो समझिए क्यों किसी एक गल है कि तो रुपए बोत दी पूजा बोत दी पूजा ओ मैं कहीं न अच्रस्ते विच लोकी कर देने जड़े चार च फिरे चौंकाच वेखी जान देने भी ता बुता नू बुई दे पहने न असाड़ा अंदर की थित की आखे हुण जड़ा गुरू कहे है उन्हें खाल से विच अपनी कला बरता देती जड़ों कोई खाल से दी संगत करेगा गुर्म को ओदा शब्दा शब्दनल परचा पैगा परचा दर्थ प्रिच्य प्रिच्य दर्थ जानकारी ओदी शब्द नाल सांज बनेगी ते जड़ा शब्द पुजारी बन जाएगा उन्हें पता लगेगा अकाल दी पुजा की खेर मैं परकरन वी चामा तन गुरू नानक सहीब ने के किरपा की थी गुरू गुर्ण सहीब दा जदोशी पाठ करने पंदरा पगतां दे अमरत बचन ने तन गुरू गुर्ण सहीब दी बानी चीए मैं ताएप परकरन लिया सी के गुरू गुर्ण सहीब जे किते भी गुरू नानक सहीब ने अपनी बानी दे अरंब चनी क्या बानी गुरू नानक देव जी की बानी गुरु अंगर देव जी की पर गुर्मखो केवल गुरु नानक दे करदी वडियाई है के एथे जिन्नों लोग मंदर विचो तक के मार देने उना दे उते वी लिखिया जानदा है बानी पगत नाम देव जीयो की बानी पगत रवदास जीयो की बाणी पगत जय देव जीयों की सत्गुरु ने की किर्पा की ती उन्हाँ पगतां दे अमर्त बोल गुरु गुरुन से विज रखें हुन पगत रवदा सेव ने पहला जरा शब्द चुणिया ओ अपेद तादा खे तोही मोही अर्थ बड़े सुखे ने तेरे विच ते मेरे विच मेरे विच ते तेरे विच अंतर कैसा किन्ना कू अंतर खे किन्नी कू विथ खे एक क्वेस्चन खे इस स्वाल है प्रमात्मन तोही मोही मोही तोही अंतर कैसा कहल लगे बस एना कू ये कनक कटक जाल तरंग जैसा कनक दा अर्थे सोना कटक दा अर्थ करांगे कड़ा जाल दा अर्थ पाणी ते तरंग दा अर्थे लैर कजने पढ़े लोको जिमें सोना ते सोने दा कड़ा जिमें पाणी ते पाणी दी लैर रवदास ते परमातमा बस आई खेड जे ते मैं एक ब उन्य देर तक जालत्रंग नि बाण दी। जिन्नी देर तक पानी न होए। सच एवे, के इस तरह दी अपढ़ता है जिमें सोना ते कड़ा एक ने। जिमें तरंगाते पानी एक है। जाल तरंग जैसा पिछले दिनी सुहाना मैंक बेंती कीती से गुर्मको गुरु गरंसाइब दीबानी विच जदो कुई परमार्थ नू कुमांद है ओदा अंतला शिकर जड़ा उसाई विच अपेद ताखे ओदा रूप हो जाना ते दूसरी गल जीखो जैनू कुई पूज आर उड़ाव है असी अर्थ करने कई वरी द्वैश विच देखो जी पगत जी ने आ शब्द कह दिते जड़ा एदी पूजा करेगा और गदा बनेगा जड़ा एदी पूजा करेगा और बलद बनेगा मेरी बेंती त्यानल सुनेओ एदे विच गल द्वैश दी नहीं परम आर्थ दा एक नेम है कि जिदी तुसी अरादना कर देओ जिदी साधना कर देओ जे पौँच जाओगे ते अपेद हो जाओगे जे कि ते रस ते विच रहे गए ते उदी सुवारी बन जाओगे पगत जिने जड़े ते शब्द बरतिया कि पहरो पूत सीत लाता वै करबा माई की पूजा करें नरसे नार होए अतरें जदो एते शब्दों नरसे नार एदे अर्थ एना करिये भी नारी दा चोला माराज ने निंद्या करें इस तरी दा चोला निंद्या नखीं कहरें ने जिन्नों तु पूज रहें तु अदा रूप होएंगा मा माई की पूजा क गुर्मत राम नाम गो मीता पर्ण मैं नामा यूं कहे गीता कहें लगे गीता दा उपदेश विए केंदा है के जैसे नू सिम्रोगे वैसे बनोंगे और जदो कोई पर्मातमा दी पगती कर दाए ओदा रूप होएगा गुरु गरंसाही विच्चो मैं पंच छे पर्मान अर्ज करने देखो जेडा संत खेना संत वेच ते अनंत वेच कोई अंतर नखी मैं पेखदी गाल नहीं करांगा उन करिये की जदो संती गाल चाल दीए करो सची मुझे यह बान नहीं सके ओंज वैसे गुरु ने रात साओं लगया साधी जबान चे तोकपाई से साओं लगया कहीं कि सवेरे देन मिले ते मैं संतां दी तूड़ बाण जाओं मो को कर संतन की तूरे करने जदो संत शबत दी व्याख्या कर देओ ना उदो फिर ज आए फेलो के आजाए कदी किसे माई ने क्या पोत कोई गाल नहीं गवांडियां दा पुतर ता पांजवली फेलो है कदी फेल दी उदारन देती उदारन दियां के गोल्ड मैल डिस्ट मैट जेड़े मैरिट चाहे तू का दा पड़िया फलाने दा न्याना ता दीवेच परमारत कमाने अपनी सोच बदलिये साथी सोच मस्कीन सहवे गल कहिं दे सन के पानी टेंकी उते चड़ान वास्ते जोर लगदा है थले उतारन वास्ते कोई जोर नी जे लगदा सुर्थ चुकन वास्ती साधना करनी पहिं दिये देगन वास्ते ते खेन वीच बंदाते कुन देखोए थे ज़ी बेंति मैं कर लगा के संथ विच थै अनांत विच अंतर नखी गुरू गरैंट साइप के दरे पगत विच थै पगवनिट विच अंतर ора नखी शेवक विक harmonica vporteस्वामी विच अंतर नखी द्यू अगला बचन के जान विच थै खरी विच अंतर नख कि सिक वेच ते गुरु विच अंतर नखिं साच मुझ जेड़ा गुरु गुवैंश संग सच्यार खाल सहे उस खाल सहेום इचतेग गुरु गुवेंश स een चो मिलनेगे पहली बेंती करांगा संत और अनंत संत एक अंदरो निकले खो जीवन दा नाम है संत तानते पाटे कपड़े पाला हो दिया ली रहा हुई पर वाहन है अब बाबा सतनाम सिंग पर करमाच मिल दे ना कि देखो रब्दी जवंदी मूरदे किसे दर्शन करो कोई अ बाबा पर करमाच जरूर दर्शन करें ते तुसी जहां के कह देओ मैं मेरका चुआ हैं वो चर्न पकड़ लें देने गुर्म खा तो इन्हीं दूरो चलके आया हैं तेरे चर्न पवित्तर हो गए मैंनो चर्न तोड़ दे दे बाबा जै कि दिन कथा कर दे आई दुबदा न पड़ू हर बिन खोर न पूजू मड़े मशान न जाई ओ कहन लगे के बाबा अटाल की है ते उस दिन बाबा बुड़ा सहीब दी कथा सुनाई के तान बाबा बुड़ा सहीब गुरु नानक सहीब जीनों बारा साल दी उमर चुमले थे गुर्म खो एक सौते पंजी साल ब बाबा बुड़ा सहीब गुरु नानक ने सीनेञे लाया इना प्यार देता तो जीन तो पंद्रा सो उन्ताली नों क्ऎा सी बुड़ आ तेरे तो ओले कदे नहो सा जित है मेरी जेवत वेगी सब तो पहला तेनू पता लगेगा तेरे तो ओले नहीग ओदन साकी मैं सुना द ती के बाबा बुड़ा सहभ 1631 नो चलाना कर देने ते चलाने तो पहला तन गुरु हारगुबिंद सहभ नो केंदेने माहराज में नो बख्ष देओ 113 साला चुमैं किनिया को पुला कि तियाने जान लग गया कह देओ बुड़ या ते नो बख्ष देता बख्ष देता किनिया ओस वकत गुरु हारगुबिंद सहभ नेतर पे जाए कहने लगे गुरु नानक सहभ जिनना ने ओना दी शूह मानी जिनना ते गुरु नानक सहभ दी दृष्टी भई ओ बंदे पापां दे बंदना तो मुक्त हो गए तो अनूता सीने न लाया खै नाल पढ़ी के गुरु नानक जिन सुनया पेख्या से फिर गरबासना पर्यारे बाबा जिने की कीता जी बाबा बुड़ा सहभ दी बेर को ला गए दाड़ा पकड के थड़े नूँ चार के के इंदने बेरी तेरे थले बाबा बुड़ा सहभ कई साल वईठा उनू कह दिये के बुद्धा चाड़ू फेर दा कमला जाए उनू भी भख्षत है देखो ए शब्द ने पावना चू निकले क्योंके जहुंदे जी असी बंदे नू जान दे नहीं असी भी गलोना दी करके राजी हैं जेडे चोले चार जान दे जे उन्दे यां डार लाग दालो की कुटन गे नहीं गुरू जगो जग अटालख है वो दी खजूरी चे सिख जगो जग अटालख है संत ते अनंत विच कोई अंतर नखी गुरू गरंसाइब दे अमरित बोलने पगतरवदा साइब दा शब्द है के संत तुझी तन संगत प्रान साथ गुरू ग्यान जानना है संत देवा देव एदे अर्थ बड़े सोके निप्रभू तेरा ता तन मैं कुई देखया नखी केड़ा रूपे तेरा मेरियां अख़्ां दे समझे नखी पर हाँ एक गल तेरे ग्यान नाल समझ पए गई के संता दा शरीर तेरा अपना शरीरे जित्थे ओ बैड़ जन ओथे तेरे प्रान चाल देखुंदे ओथे तेरे सवास ने संगत विच आके क्यों साड़ी अंदर टिका बन दे जित्थे रख्यों जुडियां हो यां विचे रब दे सवास चाल देने जित्थे रब दे सवासां दी सुगंदी होवे ओथे मलीनता नहीं हों दी संत तुझीतन संगत प्रान सत गुरु ज्यान जानने संत देवा देव ओदे अखीर विचे एक बचन में पूरा शब्द नहीं पढ़ाँगा रब दास पढ़ने एदा मतलब दास बोल देने जो जाने सो जान जिन्नों इस गल्ती समझ पैगी ओगी ग्यान वान का की संत अनंत अंतर नहीं संत और अनंत में कोई अंतर नहीं दोनों एक ने इस तो अगे बानी चे की शब्द होंदा है पगत पगत विच ते पगवंत विच कोई अंतर नहीं ते खास करके गुरु गरंसाह विचे एक बचन खाय पगत नाम देवजी दा एक शब्द चोकें देने प्रभू तू मेरना शर्त लाँ मैं तेरी शर्त लाँके पुछना चाहना के तेरे विच ते तेरे सेवग विच कोई अंतर नहीं क्योंके कनक गटाक जालत रंग जैसा ओषब्दा कहे बदो की ना होड मादो मोल्स्यों होड दर्त ते शर्त भड़। शर्त बदो की ना खोड मादो मोशें ठाकूर ते जन जन ते ठाकूर खेल परे हो है तोशें ठाकूर तो पता लगदा सेवक तो पता लगदा स्वामी दा ठाकूर ते जन जन ते ठाकूर खेल परे हो है तोशें आपन देओ देओ रहा आपन आप लगावे पूजा जालते तर त्रंग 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 तेखा जाल कैन सुन को दूजा खैता एको इस शबतो बाद अगला शबत पड़ो ओशबद विच परमातमा बोल दे कैन लगे नाम देव तेनु साच दसा तू मेरने शर्ट नाला पर साच तेनु में अंदर दा पेद दसना जेडा मेरी पगती करदा अनन पगत बाणके ओदे विच ते मेरे विच कोई अंतर नहीं तू शर्टा दी आखनाल एकवरी दर्शन कर पगते दर्शन कीते हैं तेरे तिन्ने ताब खत्म हो जाने होने गुरू गरन साहिब दा खजाने जिन वसी लुकां के बैठे हैं क्यों किसी डरने जे दी गल कीत दे दी असी एक पाख लेलिया जी जिड़ा बानीच एहाया जल की पीत पवन का थंबा रक्त बोंद का गारा हाड मास नाड़ी को पिंजर पंकी बसा बिचारा जासी एक शब्द वर्त लेया के करपूर पोप सगंदा परस मनुख है दे मलीनिक मज़ा रुदर दुरगंदा एदे विच मिज गंद असी एदे अर्थ कर लगप है पर कदी किसे ने ए अर्थ ना देखे ए सरीर सब तर्म है जिस अंदर सचे की विच जोट गोज रतन विच लोक रहे कोई गुर्मक कड़ ए खोद कदी ए अर्थ ना देखे के नौनित अम्रत प्रब का नाम देगी मैं जंगम जाती काया ता प्रमातमादा कार्ख है गुरु ने ता क्या भानी विच के एक काया अम्रत सर्ख है एक काया आप प्रमातमादा अपना टिकाना खै खैर ए थे पगत जी ने क्या पगत विच ते पगवंत विच अंतर नहीं तस्यों पवित्तर शब्द पढ़नेया के द दर्शन निमक एकवरी दर्शन कर मेरे दास्टे दर्शन निमक ताप तरही मोचन परसत मुकत गर्त गर्य कूब मेरी बांदी पगत शुडावें बांदाए पगत ना छूटाए मोहें एक समय मोको गए बांदाए तौफन मोपें जवाब ना होें बेंतिये वे संत और अनंत पगत और पगवंत तीसरा शबद जन और खरी एना दोना मेंच कोई अंतर ने कबीर सहीब ने आचार शलोक हर जन दे बारे दिते कबीर रोडा खोई रह बाट का तजमन का अभिमान ऐसा कोई दास्खोई ताही मिले पगवान रोडा हुआ तो क्या भया पंती को दुख दे हर जन ऐसा चाहिए जो तर नीमे खेह खेह हुई तो क्या भया जो उड़ लागा अंग हर जन ऐसा चाहिए जो पानी सरबंग पानी हुआ तो क्या भया सीरा ताता होए हर जन ऐसा चाहिए जैसा हर की होई पर किमे घर वरगा होई ते रमज बाग है हर जन ऐसा चाहिए जैसा खरी कोई ते अग्य सहीब ने गुरू ते एक बहादर सहीब ने क्या ऐसा हर जन बांदा कहे जो प्रानी निस दिन पजाए रूप रामते जान हर जन खर अंतर नकी नानक साची माहन चौथा शब्द सेवक और समामी विच कोई अंतर नकी हर का सेवक सोहर जेया पेद ना जानो मानस देखा जो जलत रंग उठाए बोपांती फिर सल ले सल समाएंदा शेख गुरू गुरू शेख माराजी ने क्या कोई अंतर नकी एक ने पगत जी कहरे ने तो ही मोही मोही तो ही अंतर कैसा कनक कटक जालत रंग जैशा अगे किनने प्रभू जो पैखमना पाप करंता अहे अनंता पत्त पामन नाम कैसे खुंता तेनू बेंत नाम देते पगताने पर एक नाम साड़े करके मिले आ जे असी पाप ना कर दे ते तू पापानू खत्म ना करदा तेनू किसे ने पत्त पामन नहीं सी कैना असी पाप की ते तेनू खंडन करंदा मौका मिल गया ताँ तू पत्त पामन कै साड़ा जोग दाने से नाम इच देखो एव नू सिब्द चलाएगा एक आरज करांगा के डिगे बंदे नू लताड़िये ना जिवे साड़ाज कर चालदा है ना तरम धब के अनल नहीं चालदा एक गाली इकबालने कैसी ओ केंदा औरंग जेब दे तलवार औरंग जेब दी तलवार ओने मुसल्मान ना बना सकी जिनने बाबे फरीदी मिठी जबान ने बना देते तरम सब तो पहली गाले देच दयाख है जेसे बंदे अंदर तरस नहीं ओ किमे तरमी को सकदा है दासने कवर बेंती कीती प्रोफेसर पूरुन सिंग दैक लेख जी बंडन वाला ओ लेख शपा के मेंडा बाबा वैसे अंग्रेजी विचे माई बाबा कोई थे भी अर्ज में कीती सी ओ केंदा तू आपने दावे ना पेश करी जएं बाबा नान के मेरा खै तू अपने जपतापदे खाकना जिताई जएं ओ देख तलवंडी तो उठके सुल्तानपुर चला गया सुल्तानपुर तो उठके अरब नो गया अरब तो ओठके ओ अनेका थावाते गया तू अपनी सुच्मते दावा करना पे ओ ओ दे कर बाब पे आप जानदा है जिदी तानू कोड ब्या होया ये मैं एक कटनादा जिकर तो अने थे जरूर करने ते मेरा चेत सी आज गुरू नानक सहीब दे कार भी चाया है ते मैं अपने बाबे दी सिब पामना नल कर सका एक साड़ेच कथा वाच कोई ने जी साइद प्रिथी पाल से शाइद बाबा जी सुनिया होने ए जड़ा कश्मीर पंजाब वेचे न पंजे वेगरू पाकिस्तान चे ओ थे के पंड़क है मीर पूर इस बच्चे दा नाम सी मुश्ताक उशेह शेह तुशी ये साखी सुनी होवे ए अपने बाब नाल हज करनवास दे गया एदा बाब बाब बहुत पुंचया होया मांदरी सी ते आलम बहुत वड़ा सी बड़ा वड़ा भी दुआन ओदे मन चाया अपने बच्चे नू प्रेरन लीना मैं किसे तरीके दे नाल एनू जेड़े मक्के वेच पुस्त कालिया लाइबरेरियाने किसे लाइबरेरियाने जाके पुस्त कालिया करे ओश्त कालिया वेच गया ओठेक अर्बी दी कताब पही है उस कताब दा नाम जी स्यातोवा बाबा नानक है अर्बी वेचे ते एक कताब उस बंदे ने लिखी है जिनने देन गुरु नानक साहब अर्ब दी तरती ते रहे ओ बंदा नालल चालता रहा ते जो कुछ गुरु नानक साहब देख आ देखी है उनू कताब पही पही लिखी गया श्यातो भाबा नानक उस कताब पही के लिखocalyptic काजी रिकुन दीर ने तेनसो सवाल गुरु नानक साहब लिखी है माराजी ने तसली करा देती पर उस कताब चे कि शब्द लिखदा खिंदी पीर ओखिंदी पीर वरत दे मारा जिले ओखदा कताब दा करता ये पढ़ रहे हैं कताब साइदा दा मुंडा मुश्ताफ उसें उस कताब जी लिखिया के बाबा नानक अदी रात वाद सरोद वजान दाखे अरभा बाज़ दीखे ते रेत दे टिबे दे बैठके रब दी सिब्द गम दे ते जड़े मुमिन ने ओ कीरतन सुननों देने सिब्द सुननों देने ते लिखन वाना केंदा मैं खोद गुरु नानक साहब दे चरना विच बैठके कीरतन सुने केंदा कुछ दिना तो बाद एक औरत जिनने तानु ते बुर्का पाया चेरा टकिया ओ सुनना गी कीरतन अमरत वेले ओभी ओन लग पी ओ दा नाम लिखिया जी सलीमा ओने हजूर दा कीरतन सुनना ते रहना बुर्के बिच केंदा रोज नेम नलवना कीरतन सुनना ते सलीमा ने जदो बाबे ने सरोध बांद करनी ते केंदा ओना ने चले जाना ते एथ होता को लिख दा है के कीरतन करन तो बाद कई वरी कई कई पैर हिंदी पीर ओठदा ले सी तो केंदा एक दिन की होया कीरतन होयां मरतवे ले सरोद वज्जी खिंदी पीर ने मेनू किया के सलीमा नू बोलो के अपने कार चली जाए अपने कार पहुंच जाए सलीमा नू केंदा जा के मैं क्या खिंदी पीर बोल रहे है के तुसी वापस अपने कार चले जाओ किनने पता नहीं आज ओदे अंदर की तरांग उठी सलीमा अगे दूर बैठके कीरतन सुन दी सी एकोदम हिंदी पीर दे चरनाच सजदा कर लगी किनने उस पीर ने इस तरह सेरते हाथ रखे आ जिमें बापू अपनी ती दे सेरते हाथ रखे आ सलीमा दे सेरते हाथ रखे आ हाथ टिकाया है किनने उनू अंदर दी सोजी आही उने गुरू नानक दी बख्षिश कहे साचे वे जिदे मत्थे ते गुरू नानक आथ रखे दै उदे खात वे चेनी बरकते बुर्याईयां क्हेच लेंदए ते वडियाईयां अंदर टिका देंदा उना ने शब्द वरते सलीमा तुर लगी ते मेनू बाबाजी ने क्या सलीमा नू बोल दें अजार नू जार लवे एदे पती दा नाम सी जाजा गुलाम मैं नामी सारे उ दस दे नत्वानू जाजा गुलाम दे नाम सी दे पती दा ओसी वपारी ओ वपार करन गया थे कई मिखीने दा गया थे वपस आ रहे सलीमा दे अंदर नू समझ पहगी के मेरा मालक मेरा खाबाद पती वपस आ गया है अज मेरे न बीते गी की क्योंके मैं खिंदी पीर को रोज रात नू इते सरोद सुनने नहीं है उनू रस्ते विच लोका ने कह दिता तू वपार करना बेरने तेरी कारवाली रात नू फकीर को जाके सरोद सुन दी ओ गुशे न अगब बूला होया जी देन चड़िया एतरो सलीमा कारपोंची ओवी कारपोंचिया ओने एकोदम गुसे विच कोई शब्द बोलनी लगा ते सलीमा ने बोलन तो पहला कह दिता है खोशनल बोले हो पहला मैंनू ए दसो जड़ा मिसर विच कतल करके ओदा की बढ़िया आफे है जड़ा कतल की ता ओदा की बढ़िया ओचोप कार गया ओने दूजा शब्द किया के जड़ी पांच सो मोर मेरे दसन तो बिना ले गए तुसी दस के क्यो ना गए मैंनू के अंदने ओ जाजा घुलाम दे पैरा थले ओ जमीन निकल गी के लगा ते नो की ने दस देता मैं ता किसे नो आज तक दसी ने के लगी सनाव मेंनू अपनी दास तान ओ के लगा जड़ो मैं मिसर पहुंचिया ते मेरा उंट एक खेत विच पया ते खेत दे मालक ने गुसे विच आँके पत्थर चुकिया उंट दे मत्थे विच मारेया ओ पत्थर एना टिकाने ते वज़़जा उंट दी मौत होगे केंदा मेरा इको उंट सी मेंनू गुसे आया मैं ओई पत्थर चुके पत्थर मारन वाले दे सिर्च मारेया ते नाले क्या गया खून दा बदला खून शराख है उना दी जे खून दा बदला खून नखी ते परवार दी सैमती नाल ते नू पंच सो सोने दी मोर देनी पहेगी बोल तू अपना खून दा बदला खून ते नू कतल कीता जाए जा सोने दी मोर केंदा सलीमा मेरा अंदर डर गया मैं क्या मेरे कारविच सोने दी मोर खें पंच सो मैं लिया के दे सकना पर कुछ दिन लगन गे ते शरादी अदालत ने क्या कोई अपना जामन दे दे मैं क्या मेरा ता जामन कोई खैर नहीं मैं परदेश विच चा मेरा ख्याल तेरे वल गया के अज मेनु कतल कीता जाएगा पैसे मेरे कोल नखी जामन पर रहे शुच कोई नखी के अन्दा मैं नीमी पाके क्या मेरा कुछ जानू नहीं मेरा जामन नखी ते मेनु तेरा ख्याल आया के तू विद्वाखों मेंगी किना जदो मैं तेरे बरे सोचे हां उस वक्ते कि सपेद पोश आया उते सबत सपेद पोश लिके किना साधी जी पगड़ी हो दे सिरते ते मेरे वाल देखके कहने लगा तेरा जामन मैं बाना तू चला जा पैसे लेके आ जिन्नी देर तक तू नहीं होंदा मैं अदालत विच बैठांगा मैं एते रहांगा किना मैं वाहो दाई आया पैसे तेरे तो चोरी तेनू दसन तो बिणा किसे नू पता नहीं मैं जिते नपे सन धबे सन पैसे ले गया जिस दिन मैं पहुंचिया ओधन मेरी आखारी तरीक सी अखीर वाली तरीक सी के अन्दा जदो पहुंचिया ते मेरे जजमान नू काजी कह रहे सन के जिदी जामनी तू लेजे ना हाया ते तेन वोदी था ते कतल किता जाएगा मेरा जामन मुश्करा के केंदा नहीं ओ इमानदारे जरूर आएगा केंदा इस गाल बात दे दर्मियान मैं अंदर पहुंचिया ते मेरे जामन ने क्या देखो जिदी जामनी मैं लही और चूठा नहीं हो सकता आँ पहुंचिया है मेरे जामन ने क्या तू पैसे दे जामन में नो उत्थे चट के बार निकलिया मैं पैसे तार के क्या उपढ़ा पुर्शम नो मिला होता सही जिनने परदेशी होते पर उसा करके मेरा जामन बाण गया ते लोग कैं लगे असी ता जामन दे नहीं होता तेरा बंदा सी तेरे ना लाया सानू कोई पता नखी केंदा मैं बार निकलिया और जामन मिलिया नखी सलीमा उस जामन दा चेरा मेरी आख खां सामने में पर लबा नहीं केंदा मैं वापस आया इने सुनाया ते सलीमा रो पही उन्हें क्या तूं क्यों रोई महता बच के आगया रात नो परशाद पानी शिकाया कहने लगी मेरना शवेरे खिंदी पीर दा सरोद सुन जाओगे उस औरत दे शरीर विचो ऐसी वाइबरेशन सी के गुशे विचाया हुआ बंदा शांत हो गया केंदा हाँ शवेरे में मी जहांगा ओर कताब दा करता केंदा है मुस दिन कोल सी पिन्नी रेनड़िये हनेरी रात कीरतन होया सलीमा ते ओदा पती आके बैठे जदो केंदा है लो लगी खिंदी पीर दा मुख दिसा चानन ची ते ओ जाजा गुलाम रौडा पान लग पया सलीमा एई ता हो जामन सी जड़ा कचैरी वीचे खलो के मिनू बचा के लिए आया है एई ता हो जामन खे जिनने बचाया मिनू हजूर मुशकरा पय कह लगे सलीमा तू रोज अल्ला नू चेते कर रही है तेरे पती ने तेनू चेते कीता चेते रखी जड़ा रब नू चेते करन वाले नू भी चेता कर यह सी ओ दी भी पेठरी लगन दे ओ कताब फिर मुश्ताक हुसैन ने पड़ी ओनने उसे कताब बिचो एक गल लिखी मैं इंगलेंड सना बिठा लाइब चाल रही है सी जी मैं सना देती ते मिनू फोन आगया विपाई सहब जी तुसी आ साकी सनाई है सी ते कदी सुनी नहीं नमी गाल काड़ मारी पहला थोड़ा जा दबके न लगा अखीर ते कहने लगे तुसी बहुत चंगा की ता एस साकी सुनाई मैं कहा तुसी कौन केंदा है मैं उस स्यद पृती पाल दा पुत्तरा जेड़ा साकी पड़ के आया सी मैंनोंने कारबला है सौथ हाल दे निड़े खेज ओथे मैं ओदे कारगे आते हो थे मैंनों कताब दर्शन कीते जी जेड़ी कताबों लिख के लिए आया स्यातोवा बाबा नानक उन्हें गुर्मकी विच लिखी एक शैद पृती पाल सिंग जी मैं सिर्व एक बेंती इस करके कीती सी के गुरु नानक साहब किरपालू ने ओ केंदे ने जे कुई बंदा गुनाँ मी कर दे ते ओ गुनाँ गार नों ही बख्ष दे दे पगतरव दाश कह रहे सन के मालक मैं पाप कीते तू पापियां नों ही पुवित्र कर देता ताई साथ गुरू केंदे ने जेस पापी को मिलाए ना टोई शर्न आवे ताह निर्मल खोई एक बार लिख दे फिर शाने करीमी के खौंसले देखे गुनाँ गार जो कह दे गुनाँ गार हूं मैं तडब के शानी करीमी ने ले लिया बोशा कहा जो शर को जुका करके गुनाँ गार हूं मैं माराज किन्द ने तेरा पत्त पामन नाम तां क्योंके असी तेरी पगती कीती तू साधे पापा नू खंडन कीता अगला बचन पाईस है पढ़ रसन तुम जो नायक आच्छो अंतर जामी तू सब दिया जानन वाला सब दे अगवाई करन वाला है मेरे मालक तेरे तो पता लगदा सेवक दा ते सेवक तो पता लगदा तेरा ते अखीर ते कह लगए शरीर अराद है मो को बिचार देखू एदा अर्थ जिन्नी देर तक मेरी बोड़ी काम खै कैम खै मेरे दम मर्दे दम तक साइं दी याद ना पूले तेरी याद हों दी रखे रवदास समदल समझावे को समदल दरते जड़ा सारिया थामाते एक बराबर खै मेरे को एखो जी लगदा दे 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 जड़ा सारिया थामाते एक बराबर खै गुर्मखो जे इस मुकामते रवदास है पोँच देने ओ केवल प्रमातमा दी पगती करके जिन्ना नू आपां अज आगमन दिपस मना रहे हैं पिछले साल वी अर्ज कीती सी के बाबा साहिव सिंग जी बेदी उना दे अंदर दा एक दर्ध सारे गैनेया नू तोड के गोख बना देता जिमें कह रहे सन एटी वड़ी तवारीख ते कुला लुका के रखी गी एदे कई कारण है जिन्ना ने समझाओते कीते चेते रख्यों ओना नू दिल्ली विच बंगले दिते गए इस कारने जल्म दा वरोद कीता गय तो पानल उडाया गया सब तो वड़ी गाल देखे क्योंके समझाओता ने कीता अगली बेंती ओना दा जापताब ओना दा तेज परताब देखो पंगी ते रंजीत सिंगा आपच लड़न लगे पंगी सरदार बाबाजी पहुंच देने एक दुझे दे खून दे पयासे बाबाजी दी शक्षियत ओना दे चेरा ते के नानक दी कला शबदी कला वर्दी के उना दे दिदार कर दे हुआ दोनों तड़े तलवारा उना दे सामने रख दे दे की गए ओन शक्षियत खे अगली बेंती जे अनक नल किसे ने जीना सिखाया बाबा साहिब सिंग बेदी कोना ने उसे विली दस या जदो शाज मान हुं गें मैं सिर विच्चो जी बेंती लेगें चले गें ते शेरे पंजाब नू पता लगदा जे रनजीत सेंगी शेरे पंजाब ता बाँच दे बांदा है ओ लहौर दे किले सामने उन दे ते उच्ची आवाज वे देख के केंदा है ओ अब दाली दे पोते ते नू चड़त स सिंग दा पोत्रा वगार दे जे तेरे विच दम खैते दर्वाजा खोल के मेरा मुकावला का ओ अनक किने पर ही और निडरता किने पर ही अब दाली दा पोता कंबया पार साड़े बंदे उतो ठिड़कन लगे चदो ने क्या मैं नवाबी देना राज पाग देना एक दूज देन ते किने शर्म करो शब्दे ही ने सिद्वीर सिंग ने लिखे शर्म करो ओ तो आड़े तो डर्दा कंबदा प्यागे ते तुछी पिखारी बंगे मंगन वास्ते आयो खालसा मंगता नगी कह दिता शाजमान नू के पंजाब साड़ा है तलवार जे जोर नाल कैम रखे ते और वाले समय विच वे नू तलवार दे जोर नाल घी कैम रखांगे बाबा जी दी अन्ख शाजमान गया चे ते रखे वापस आया हो दबका जरूर लाके गया मैं आमांगा सिखान देखांगा जदो आया उदो अक्खा तो अन्ना हो जुका से जेस खाल से नू ड्राना चांदा सी एदी शर्ण विचा है बाबा सहीव सिंगोना ने सच एवे अंकनल जीन लई खाल सा राजदी कहमी बनाई जे उनना दा देखो है परमातमा दी खेड उनना दा वाँ चल दा ते अंग्रेज किते अली पुर्दे नेडे खुंदा सातलोई तो पार वी अंग्रेज स्यासी पकाराज पक नखी जिटे बाबाजी गए उते उनना ने पजन बंदगी सिम्रन ते उनना दे दमदमे इस गाल दे सूच किने के बाबाजी ने परमेशवर दी पगती न जोड़िया ते मैं खीर ते कि बेंती करांगा बाबाजी दे बचन जे मन ने खुंदे ते शै शेरे पंजाब नले कुछ ना वापर दा क्यों किसी बोल देनी है क्यों वापर या ऐश प्रस्ती भी चला गया नश्या मी चले गया मैंनो वो दिन चेते हुंदा जिदन मारानी जिंदा दी शेक पुरे दे जिलेच मैंनो कहिं दिया थोड़ी लज्या रही है एदी जामा तला शी लई सी गोरिया ने लेदी पुल से कहला शब्द वरत बला के एदे तन दे बस्तर उतार के नू नगन कीता सी ओदन जिंदा पु बामार के रोई सी पर इक को मैं बेंती करा एक गुरू नानक सहवदा कारदा पंथ दो खुदो लगदा है बगाना तोपा चलावे कोई ड लाओगे हनेरी बडी चली एक रुक डिगगा हनेरी तो बाद फिर खड़ा हो गया बाड आई हाडा आया पूरा जोर लाया बाड़ने खड़ने उदिया जड़ा नगिया कीतिया पर कोई समय तो बाद फिर खलो गया हनेरी चिखलो गया तोप चिखलो ता पात चाड़ाई बेलकुल सारे पते चाड़ गया बसंत विच फिर दूने खराग हो गया ते एक दिन एक कोहाडे वाला आया उने पूरे जोर्नल कोहाडा मारेया ते रोख दे तने विचो पाणी दिया बूंदा बार निकलिया ते कोहाडा मार दिया कोई विद्वान कोलो लंगया ओ कहन लगा रोख तू ता लू भी जार गया पत चाड़ भी तू हंडाले तू खने दिरी भी चाड गया तुफान भी चाड गया यह रोया नहीं अज एक लोए दाख़ नु हड़ आये में ताम ही उठक लोता ए लोए दे टुकडे नू देखके रोना नहीं आया रोना इस करके आये के मेरी लकरदा बनया होया दसता और कुहाड़े विच पहे के मिन वड़नवास दे आ गया बस इनी गल चेते रखे ओ बाबा सैव सिंग जी तो बाद ए ना दसत यानी ये कारवड दिया ए जेड़ा अबदाली तो ना मरिया नादर तो ना मरिया जेड़ा पंत एक सदी बाबा बंदा सिंग बहादर दी शहीदी तो लेके शेरे पंजाब दे राई तक इने आपने टुकड़े टुकड़े करवाए ए चारदी कलाचरिया पेठी उदो लगी जिदो कोहाडे विच आपने दसते बाण गए ते चेते रखे हो आज भी हो को जे पुले खेजना रहे हो रोख भी हो जे आपनी दसते बाण के नो वड़न तुरेने कोई कथारी वड़न तुरपे है कोई कलमरी वड़न तुरपे है दो ख उदो लगदा है दुश्मन सामने खुलना होके आवे वदा मुकाबला हो जानदा है कलना कोहाड़ा आए की कर लएगा जदो लकड़ दे दस्ते बनके विचवाइच देनो दो पुली खाबाई जानदा है सत्ग्रू किरपा करे इस कर दी आप जी खाजरी पर रहे हो सब्दा तह दिलो तनवाद मैं समा काफी लेया बाबा जी ने क्या खुल लेटा हैं इस करके मैं ज्यादा समा लेया मिनू बक्ष दे आजे ते दू जी मैं बाबा जी पाई हर जिंदर सिंग उना ने खास करके क्या सी अशी कठे सी नू जी उत्थवी बिमार हो गए हो आज तक दपैर तक सी चलांगा पर उना क्या भी संगत तो खिमा मंगे हो अगले साल गुर्देव किरपा करन तो अड़े दर्शन दिदारे कर लें बहुत सोना टिकाब जी ने बनाया दास बाबा सर्व जोत सिंग जी इना दा तह दिलो तनवादी है क्योंके मेरा ख्याल 1990 विच जदो पहला गुर्मत अदू तीस मेल नबे कानवे चोया उदो बाबा जी दे दर्शन दिदारे हुए उस दिन तो लेके गुरु नानक सहीव दी अंस बंस गुरु नानक सहीव दा खून एना दियां रगा मिच है पर इनी साथता हर विद्वान एक एना दी तड़व है किसे टांग तरी के नल पंत दी चड़दी कला हुए गुरु नानक सहीव दे बोले आदा जैजैकार हुए ते सत्गुरु किरपा करे इस कारली साधी पामना बनी रहे सब दा तानवाद गुर्मक प्यारे मापुर्ख जितने बैठे ने सन्मान योग बाबा संत बाबा नूब सिंग जी पाई उंकार सिंग जी पाई प्यारा सिंग सारे मापुर्ख बाबा जीत सिंग जी क्योंके सेवापन थी मापुर्ख हैं इस कारली आस थे बड़ी दिर्ड़क है सब्द तेह दिलो तनवाद जी सनमान योग माता जीदा वाहि गुरु जी का खालशा वाहि गुरु जी की पते तो गुरु की साथ संगत जी आप जी आनो पंथ परसे देविद्वान पाईशेव जानी पिंदर पाल सिंग जी महराजियां दे पावंदर कर दियां वडियां उश्रमन करवारे सन बहुत बहुत तनवाद